साथियों, सिलंपूर हो, जामिया हो, या फिर शाहिन बाग, बीते कई दिनों से citizenship amendment bill को लेकर प्रदर्शन हुए, क्या ये प्रदर्शन, सिर्फ एक संयोग है, जी नहीं, ये संयोग नहीं, ये एक प्रयोग है, इसके पीछे, राजनीती का, एक ऐसा डिजाइन है, जो राश्त के सोहार्द को, खंडित करने के इराजे रखता है, ये सिर्फ एक कानून का विरोध होता है, तो सरकार के तमाम आस्वासनों के बाद, ये समाथ तो हो जाना चाहिए था, लेकिन, आम आदमी पार्टी, और कॉंग्रेस, राजनीती का खेल खेल रहे हैं, और वो सारी बाते अबुजांगर हो चुकी है, सम्मिदान और तिरंगे को सामने रखते हुए, ज्यान बाटा जा रहा है, और असली साजी से ज्यान हटाया जा रहा है, साथियों हमारा सम्मिदान ही देश की न्याय पाली का हमारी अदालतों का अधार है, सम्मिदान की बावना के अनुरुपी न्याय आले चलते हैं, लोगों के इंसाब देते हैं, समय समय पर अलग अलग केसों में अदालतों की, हमारे देश की सर्वोच अदालत की बावना यही रही है, कि विरोध प्रदर्शनों से सामान्य मानिवी को दिक्कत न हो, देश की संपत्ति का नाश न हो, प्रदर्शनों के दोरान, पुई हिंसा, तोड़ फोड, आज़नी पर हमेशा सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ने अपनी नाराजी जताई है, लेकिन ये लोग अदालतों की परवा नहीं करते हैं, ये कोर्ट की बात ही नहीं मानते, और बाते करते हैं सम्मिदान की जिस सम्मिदान ने न्याई पालिका को बनाया और न्याई पालिका जो कह रही है उसको मानने को तयार नहीं और दुनिया को सम्मिदान दिका रहे हो अब देखिये इजवज़ से कितनी दिक्कत हो रही है दिल्ली से नोएड़ा आने वा जाने वाले लोगों को दिल्ली की जंता इसे देख भी रही है समझ भी रही है वो चूप है साइलेंट है और वोट बेंक की इस राजनीची को देखकर दिल्ली का नागरी गुस्से में भी है साथ्यों इस मानसिक्ता को साथ्यों इस मानसिक्ता को यहीं रोकना जरूरी है साजिस रचने वालों की ताकत बड़ी तो फिर कल किसी और सड़क किसी और गली को रोका जाएगा हम दिल्ली को इस अराजक्ता में नहीं छोड़ सकते हैं इसको रोकने का काम सिर्फ दिल्ली के लोग कर सकते हैं बाज़पा को दिया हर वोट ये करने की ताकत रखता है वही कर सकता है साथियों हमारी सरकार अपने कर्तवियों को निभाने के लिए पूरी निश्चा से काम से लिए